देश की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी LIC का IPO आने वाला है। लोग बेसब्री से इस IPO में पैसे लगाने का इंतजार कर रहे हैं। कंपनी ने हाल ही में IPO का ड्राफ्ट पेपर जमा किया और इस ड्राफ्ट पेपर के मुताबिक 30 सितंबर 2021 तक LIC के पास बीस हज़ार करोड़ रुपए से ज्यादा की लावारिस रकम पड़ी थी। लावारिस रकम का मतलब ये है कि इस पैसे को क्लेम करने वाला कोई नहीं है। ये रकम कंपनियों के मार्केट कैप और कई मंत्रालयों के बजट से भी ज्यादा है। आइए जानते हैं कि LIC ने DRHP में क्या जानकारी दी है। LIC ने सेबी के समक्ष IPO के लिए ड्राफ्ट पेपर प्रस्तुत किया। कंपनी का IPO लाने की दिशा में ये एक अहम कदम है। ये भारत का सबसे बड़ा IPO होगा। LIC के IPO के DRHP के मुताबिक देश की सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी के पास करीब इक्कीस करोड़ रुपए की Unclaimed रकम है। यह आंकड़ा 30 सितंबर 2021 तक का है। 31 मार्च 2021 तक कंपनी के पास अठारह करोड़ रुपए की Unclaimed रकम थी और इस तरह कहा जा सकता है कि छह महीने में Unclaimed अमाउंट में 16 फीसदी का उछाल दर्ज किया गया। 31 मार्च 2020 तक ये आंकड़ा करीब 16,000 करोड़ रुपए का था। LIC ने जानकारी दी कि लावारिस रकम में ऐसे क्लेम भी हैं जिन्हें सेटल किया गया है, लेकिन पेमेंट नहीं हुई है। इसके साथ ही पॉलिसी के मैच्योर होने पर दे अमाउंट और पॉलिसी होल्डर द्वारा जमा किया गया अतिरिक्त अमाउंट है जिसे रिफंड नहीं किया जा सका है। Unclaimed अमाउंट में वैसी रकम बहुत अधिक है जो पॉलिसी मैच्योर होने के बाद निवेशक को नहीं मिल पाई है। ये कुल Unclaimed अमाउंट के 90 फीसदी के आसपास है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कुल लावारिस रकम कई केंद्रीय मंत्रालय के कुल बजट से ज्यादा है और ये सिविल मिनिस्ट्री के दस हज़ार छह सौ सड़सठ करोड़ रुपए, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के 14,300 करोड़ रुपए, विदेश मंत्रालय के 17,250 करोड़ रुपए और पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के 3,000 करोड़ रुपए से ज्यादा है। ऐसा नहीं है कि केवल LIC के पास इतने अधिक पैमाने पर Unclaimed अमाउंट है, बैंकों के पास भी चौबीस हज़ार तीन सौ छप्पन करोड़ रुपए हैं जिसे क्लेम करने वाला कोई नहीं। इसके साथ ही स्टॉक मार्केट में निवेश से जुड़े करोड़ों रुपए हैं जिसका कोई दावेदार नहीं है।